सात, पेड़ होने का अर्थ DR.MUKESH GAUTAM, कवि का परिचय। पद्य नंबर सात, पेड़ होने का अर्थ लिखा है DR.MUKESH GAUTAM जी ने। कवि का परिचय। DR.MUKESH GAUTAM जी का जन्म 1 जुलाई 1970 को उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में हुआ है। आधुनिक कवियों में आपने अपनी विशिष्ट पहचान बनाई है। आपने आधुनिक भावबोध को सहज सीधे रूप में अभिव्यक्ति दी है। वर्तमान मनुष्य की समस्याएँ और प्रकृति के साथ हो रहा क्रूर मजाक आपके काव्य में प्रखरता से उभर कर आते हैं। कवि हमें ये बताने का प्रयास करते हैं कि वर्तमान समय में किस तरह की परिस्थितियाँ हमारे सामने आ रही हैं और मनुष्य प्रकृति के साथ किस तरह से खिलवाड़ कर रहा है, इसकी प्रखरता से इस काव्य में उन्होंने प्रस्तुतिकरण किया है। युगों युगों से हमारा और पेड़ का नाता है, मगर वर्तमान समय में मनुष्य खुद को बहुत खुदगर्ज समझ रहा है और जिस तरह से चाहिए उस तरह से हमारे पेड़ पौधे यहाँ तक कि निसर्ग के साथ खिलवाड़ कर रहा है, क्रूर मजाक कर रहा है और इस मजाक की वजह से दिन ब दिन स्थितियाँ बड़ी गंभीर होती जा रही है। इसी की ओर काव्य में प्रखरता से उभर कर आते हैं। आप हास्य व्यंग के लोकप्रिय मंचीय कवि है। आप हास्य और व्यंग, हास्य और व्यंग कैसे? जैसे हंस के व्यंगात्मक करना, जैसे लेखी बोले सुने लागे। सास हमेशा अपनी बेटी का नाम लेकर कुछ गाली गलौज करती है या उसे कुछ अच्छा, अच्छा आता नहीं, ऐसी बात कहती है, मगर वह अपने बेटी को बात नहीं करती बल्कि अपने बहू को कहना चाहते हैं। उस तरह की जो शैली होती है उसे हास्य व्यंगात्मक शैली कहा जाता है। और ये कवि ने हास्य और व्यंगात्मक शैली को अपनी तरह से अच्छी तरह से उन्होंने अपनाया है। और इस मंचीय कवि ने किस तरह से हमारे सामने प्रस्तुतिकरण किया है, ये हमें मंचीय कवि है। मंचीय कवि यानी जो भी कविताएँ साझा की जाती है, मंच पर हो या कई कवि को बुलाया जाता है, वहां पर वो प्रस्तुतिकरण करते हैं और बहुत लोकप्रिय कवि है। इसीलिए हमारे यहाँ हिंदी में जैसे कई सारे लोग प्रसिद्ध हो चुके हैं, उसी तरह DR.MUKESH GAUTAM जी बहुत अच्छे मंचीय कवि रहे हैं।
फिर भी सामाजिक सरोकार की भावना आपके काव्य का मुख्य स्वर है। और कवि बताते हैं कि सामाजिक सरोकार में जो भावना होती है, ये उनकी सामाजिक दायित्व की रही है। और जो भी करना है, समाज को दृष्टि में रखकर उन्होंने अपनी भावना को काव्य के माध्यम से मुखर करने का प्रयास किया है, अपने स्वर के माध्यम से सामाजिकता को ज़्यादा महत्व दिया है। आपकी समग्र रचनाओं में की भाषा अत्यंत सरल और सहज है तथा मन को छू जाती है। कवि की जो भी समग्र रचनाओं की भाषा है, वह अत्यंत सरल है और सहज है और सभी मनुष्य को मन को छू जाती है, छू लेने वाली। वैसी तो हमारी हिंदी बड़ी मिठास की भाषा है और उसी के साथ कवि ने अत्यंत सरल और सहज भाषा में अपना काव्य लिखा है, जो कि हर एक के मन को छू जाता है। आपके काव्य में बड़े ही स्वाभाविक और लोक व्यवहार के बिंब, प्रतीक और प्रतिमान आते हैं कि उनके काव्य में बड़े स्वाभाविकता से लोक व्यवहार के बिंब, प्रतीक और प्रतिमान आते हैं। जहां जो लगे बिंब उन्होंने यह लिया है और प्रतीक और प्रतिमान के माध्यम से उन्होंने अपना पद्य बहुत अच्छी तरह से, जो कि प्रभावशाली ढंग से आपके काव्य और भावों विचारों का संप्रेक्षण पाठकों तक पहुंचाते हैं। कि उन्होंने बताया है कि ये बड़े प्रभावशाली से अपने जो भाव रहते हैं, अपने विचार रहते हैं, वो जनता तक, पाठकों तक पहुंचाने का प्रयास किया है। एक तो उन्होंने सहज सरल भाषा से इस्तेमाल की है और जनता को या पाठक तक पहुंचाने का बड़ा सरलता से उन्होंने अपने काव्य के माध्यम से लगातार प्रयास किया है और इस तरह से ये कवि का परिचय हमने देखा है। उसी तरह कवि की प्रमुख कृतियां हैं, तो प्रमुख कृतियां कौन कौन सी है इसके और भी हम देखेंगे। अपनों के बीच, सतह और शिखर, सचिव के रूबरू, वृक्षों के हम हक में, लगातार कविता, प्रेम समर्थक है पेड़, इसकी क्या जरूरत थी, कविता संग्रह आदि उनका साहित्य प्रसिद्ध हो चुका है। और इस साहित्य के माध्यम से ये सभी जो हमने देखा है उनके कविता संग्रह है और इस कविता संग्रह में से उन्होंने बहुत अच्छी तरह से पद्य रचनाएं की है। तो इस तरह से कवि की प्रमुख कृतियां यहाँ पर उन्होंने हमारे सामने प्रस्तुत की है। अब विधा का परिचय, प्रस्तुत काव्य नई कविता की अभिव्यक्ति है। ये जो प्रस्तुत काव्य है, वह नई कविता की अभिव्यक्ति है। नई कविता हमेशा उन्होंने नए उपमान लिए हैं, बिंब लिया है, प्रतीक लिया है और उसी के माध्यम से हमें वह पाठक को श्रोता तक पहुँचने का कार्य इस नई कविता के माध्यम से हुआ है। नए भावबोध को व्यक्त करने के लिए काव्य के क्षेत्र में नए प्रयोग शिल्प और भाव पक्ष के स्तर पर किए गए हैं। उन्होंने बताया है कि कविता सभी को समझ में आ जाए, इसलिए काव्य के क्षेत्र में उन्होंने नए प्रयोग किए हैं, नए शिल्प और भाव पक्ष के स्तर पर किए गए हैं। नए शब्द प्रयुक्त हुए हैं, नए प्रतिमान, उपमान और प्रतीकों का तलाश किया गया है। फलतः नई कविता आज के व्यस्ततम मनुष्य का दर्पण बन गई है और आसपास की सच्चाई की तस्वीर है। कवि ने बताया है कि वर्तमान समय में 21वीं सदी में मनुष्य का जीवन बड़ा व्यस्तमय हो गया है। हर एक मनुष्य को समय नहीं है और मनुष्य किस तरह से इस आपाधापी में रहता है, उसी का चित्रण उन्होंने किया है। और आसपास की जो सच्चाई की तस्वीर है, ये भी हमारे सामने प्रस्तुत करने का उन्होंने प्रयास किया है। और कवि बताते हैं कि हमारे आसपास जो भी घटित होता है, उसका प्रतिबिंब साहित्य में दिखाई देता है। तो इस तरह से उन्होंने ये प्रतिबिंब यहाँ दिखाने का प्रयास किया है। अब पाठ परिचय। अब इस पद्य में क्या बताया है कवि जी ने, ये पाठ परिचय में हमें देखना है। प्रकृति मनुष्य के जीवन का स्पंदन है और पेड़ इस स्पंदन का पोषक तत्व है। पेड़ मनुष्य का बहुत बड़ा शिक्षक है। पेड़ मनुष्य का बहुत बड़ा शिक्षक है, क्योंकि पेड़ से हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है और पेड़ युगों युगों से आज तक मनुष्य को हर समय मार्गदर्शन करते आ रहा है और इसलिए पेड़ मनुष्य का बहुत बड़ा शिक्षक है। जिस तरह से शिक्षक आजन्म अध्ययन और अध्यापन करता रहता है, उसी तरह पेड़ ने मनुष्य के लिए बहुत कुछ वरदान के रूप में दिया है। पेड़ और मनुष्य के बीच पुरातन संबंध रहा है। पेड़ और मनुष्य का नाता युगों युगों का नाता है। आदिकाल से लेकर वर्तमान में इसका संबंध हमारे बीच में रहा है। हमें पता है पेड़ का महत्व कल भी था, आज भी है और कल भी रहेगा। पेड़ को हमारे जीवन से अगर हटा दिया जाए तो हम कुछ काम के नहीं रहेंगे। जिस तरह से मछली को पानी के बाहर निकलने पर तड़पड़प मर जाती है, उसी तरह मनुष्य के जीवन में से अगर पेड़ को निकाल दिया जाए तो मनुष्य ज्यादा समय तक जीवित नहीं रहेगा। पेड़ ने भारतीय संस्कृति को जीवित रखा है और मनुष्य को संस्कार, संस्कारित बनाया है। पेड़ ने भारतीय संस्कृति को जीवित रखा है। जो हमारी भारतीय संस्कृति प्राचीन है और बहुत बड़ी है, उसे जीवित रखने का काम इस पेड़ ने किया है और मनुष्य और पेड़ का संस्कारित बनाया है। मनुष्य को संस्कार से किस तरह से रहना चाहिए, ये पेड़ के माध्यम से उन्हें हमें बताया है। पेड़ मनुष्य का हौसला बढ़ाता है, समाज के प्रति दायित्व और प्रतिबद्धता का निर्वाह करना सिखाता है और मनुष्य को पूजा का अर्थ समझाता है। पेड़ मनुष्य का हौसला बढ़ाता है। मनुष्य बड़ा स्वार्थी बन गया है। आज वर्तमान में मनुष्य इतना, इस पृथ्वी में कोई आदमी या कोई मनुष्य जीव जाति इतना स्वार्थी नहीं, उससे ज्यादा मनुष्य स्वार्थी बना हुआ है। और ये स्वार्थी क्यों बनता है, उसके बहुत सारे रीजंस होते हैं। तो पेड़ ने मनुष्य को हौसला बढ़ाने का कार्य किया है। समाज के प्रति दायित्व और प्रतिबद्धता का निर्वाह किस तरह से करना चाहिए और मनुष्य को पूजा का अर्थ उन्होंने समझाया है। वर्तमान में पूजा हमें पता है किस तरह का होता है। पूजा दो तरह की होती है, एक अंतर्मन से, एक बाह्य मन से। जो लोग अच्छे होते हैं वो पूजा तन मन धन से करते हैं और कुछ लोग यूं ही पूजा करना है इसलिए पूजा करते हैं, मगर सही अर्थ हमें इस पेड़ ने बताया है कि पूजा किस तरह की होती है। कवि ने मनुष्य जीवन में पेड़ की विभिन्न भूमिकाओं को स्पष्ट करते हुए उसमें होकर आवश्यकता की ओर संकेत किया है। कवि ने मनुष्य जीवन में पेड़ की विभिन्न भूमिकाओं को स्पष्ट किया है। पेड़ एक भूमिका नहीं तो कई भूमिकाओं के माध्यम से मनुष्य के जीवन में आया है और उसकी आवश्यकता की ओर संकेत किया है। सब कुछ दूसरों को देकर, सब कुछ दूसरों को देकर पेड़ जीवन की सार्थकता को सिद्ध करता है कि पेड़ इस तरह का होता है कि हमेशा दूसरों को दे देता है, अपने लिए कुछ नहीं रखता है। पेड़ इस तरह का वृक्ष है कि जो हमेशा दूसरों को दे देता है और दान देना जिस तरह से बड़ा पुण्य होता है, उसी तरह पेड़ ने हमेशा अपने पास कुछ भी नहीं रखा है, जो कुछ है सब कुछ उस जनता को न्यौछावर किया है। तो इस तरह से पेड़ होने का अर्थ बताया है।